यूएसे वीजा विंडो हिंदी सीरीज में डॉक्टर सुधिर्षा एडवोकेट आप सबका स्वागत करता है दर्शक मित्रों पिछले पांचे इपीसोड से मैं आपको अमरीका इमिग्रेशन और वीजा यह सिर्षक हेटर यह सिर्षक के नीचे यह हिंदी में आप को उने से अपको अमेरिका का गृचक मिल सकता है उसके बारे में जानकर्यदी अब मुझे आपको यह बताना है कि जो लोग रिन कर्डे लेते हैं वो उनमेंसे कई लोग उसका मिस्यूस करते हैं, ग्रीन कार याने एलियन रजिस्टेर्शन रिसीट, वो जब सबसे पहले दाखिल हुआ था, तब वो जो प्लास्टिक के एक व्यजिटिंग कार के कद का जो कार है, उसका रंग ग्रीन था, तो इसले उसका नाम ग्रीन कार कोने से आप अमेरिका में पर्मेनन रह सकते हैं वहां नोकली कर सकते हैं बिजनेस कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं प्रॉपर्टी ले सकते हैं कभी भी अमेरिका के बाहर जा सकते हैं कभी भी अंदर आ सकते हैं हां ग्रीन कार्ड वाले लोग को अमेरिका के बाहर लेकिन फिर नहीं देंगे और अगर आपको अमिडा के बाहर ज्यादा रहने की जरुवत है तो आप प्रमिट लेश्ट को अमेरिका के बाहर दो साल रहने की पर्मिशन दी जाती है अब कई लोग जो अमेरिका में पर्मेन रहना नहीं चाहते हैं लेकिन उनके बच्चे वहाँ उनके रिस्तेदार वहाँ उनके फ्रेंड्स वहाँ तो यह कारण सर्व लोग ग्रीन कर लेते हैं और फिर वहाँ छे मेने में एक दफे चार पंदरा दिन आके रहते हैं और वापीस चले जाते हैं ग्रीन कर का इस्तेमाल वोलो एक रेल्वे के पास की तरब अमेरिका आने जाने के लिए करते हैं यह बात बुली है क्योंकि अमरिका हर साल एक फिक्स्ट संख्या में नियत की हुई संख्या में ग्रीन कर देता हैं और दुनिया के कई लोग ग्रीन कर लेने के लिए अरजी करते हैं तो वो सब लाइन में खड़े होते हैं अगर आपको अमेरिका में पर्मेनन नहीं रहना है और फिर भी आप ग्रीन कर लेते हैं तो आप दूसरों का आपके पिछे वाले जो है उनका हब छीन लेते हैं और उनको लाइन में ज्यादा देर खड़े रहने की कंपर सरी फर्स पड़ते हैं तो आप अगर अमेरिका में पर्मेनन रहना नहीं चाहते तो ग्रीन कर मत लिजिए बीवन बीटू वीजा दस साल का मल्टी एंट्री लिजिए ना एक भाई जिन्होंने पांच साल परें ग्री इमिकरिशन आफिसर ने उनका रेकोर्ड देखा और उनको लगा कि यह अदमी अमेरिका में पर्मेनन रहना नहीं चाहता है उन्होंने उससे सवाल किये कि भई सब आपको ग्रीन कर मिले कितना साल होगा उसने कहा कि मुझे मैंने पात साल पहले मुझे ग्रीन कर मिला था सब्सक्राइब इमगृन पीजा मिला तो जो लेकर मैं अद्लिका आया ऐलेकर और में तो तीन में वहां रहा और फिर इंडिया आ गया तो वापीश कब गए एक साल के बाद ओ और फिर तो वहां आ परवलें नागे मैंने वापीस एक साल के बाद गया लेकिन 3 मेने रहा और फिर मैने Returning Resident Permit मिली और इंडिया आ गया और दो साल इंडिया में रहा और फिर वापिस जब गया तब मैं वहां 15 दिन एक मेना रहा और वापिस आ गया इंडिया फिर 6 मेने के बाद गया अच्छा-च्छा तो आप अमेरिका में कभी भी दू-3 मेने से ज्यादा नहीं रहे है हां हां जी और आप अमेरिका में क्या करते हैं जी कुछ नहीं करता हूं आपका घर है मेरा मेरा भतिजा महा है तो उसके साथ रहता हूं तो आप अमेरिका में आप तो 45-50 के हैं तो अमेरिका में कुछ करते नहीं का नहीं मेरा इंडिया में बिजनेस मैं मैं फार्मसिस्ट हूँ और आपके कोईव elkaar की हाँ मेरे दो जोग कोंगे हैं तो मैं अभी ल सुरता में अच्छा और अपको अमेरीका है दो गड़ें में इंजी रहयों भी है वह आप का अमेरिका में फिर वापीस इंडिया je को आपका इरादा अमेरीका में कायम रेने का मुझे नहीं लगता हूं मैं आपका कर वापिस ले तो दर्शक में तो अगर आप भी अमेरिका में कायम रेना नहीं चाहते है अगर आप अमेरिका के green card का railway pass की तर इस्तिमाल करते हैं आने जाने के लिए तो ऐसा मत किजिए green card मत लीजिए या अगर आपके पास है तो वो surrender कर दीजिए और दस्ता का B1 B2 visa ले लीजिए और दुसरी बात अगर आप green card वाले हैं तो आपकी income कहीं भी हो वर्ल्ड में कहीं भी हो आपको टेक्स अमेरिका में भरना पड़ेगा भरना चाहिए कई लोग यह नहीं करते हैं तो यह सब गलत है तो आप अगर अमेरिका में पर्मेन रहना नहीं चाहते तो दुसरों का हक मत चिनो ग्रीन कार्ड मत लो यह अगर है तो वह सरेंडर कर दो और दस साल का मल्टी एंट्री वीवल मीट्री वीजा लो और इस बारह में अब आपको और कोई जानका नहीं चाहिए कुछ आपको पजल करता है आपको समझ में नहीं आता है तो टेंशन मत लो मैं हूना मेरे पास मोबल नंबर है 98204-19469 और मेरा इमेल एड्रेस है सुधिर्शा 1940-gmail.com और यही जानकारी अगर आप यह आपके दोस्त लोग गुजराती में पाना चाहते हैं तो मैं हर हपते सूरत की एक चैनल खबर शेपे गुजराती में भी यही बात में देता हूँ आप मुझे गुजराती में भी सुन सकते हैं और सब जानकारी गुजराती में पास सकते हैं और मैं हर मैने पिछले 15 साल से सूरत दो दिल कंसल्टेशन के लिए जाता हूँ और वहां स्टेशन के नजदीक आई हुई दे ग्रेट वेस्टर्न यूरा लॉटन में ठहलता हूँ अगरे मैने याने डिसेंबर 2021 में मैं साथ आठ और नव ये तीन दिन सूरत में हूँ अगर आपको मुझे कंसल्ट करना है तो आप मुझे वहां कंसल्ट कर सकते हैं तक तक आप घर में रहिए सुरक्षित रहिए सूशल डिस्टन्स मैंटेन करिए नमस्ते